हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि अगर आपके Portulaca के प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आप इस समय मई के महीने में अपने Portulaca के प्लांट में क्या-क्या फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, कौन-कौन से फर्टिलाइज़र हैं जिनको डालकर आप अपने Portulaca की फ्लावरिंग बढ़ा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया है फर्टिलाइज़र के बारे में। आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा प्लांट है, पहले इसकी स्थिति ऐसी नहीं थी। ये जो दो पॉट आपको दिख रहे हैं इस वीडियो में, ये जो है अभी आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है और काफ़ी अच्छी बडिंग हो रही है और इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो गई है। लेकिन आज से कुछ एक महीने पहले इसकी स्थिति ऐसी नहीं थी। इस पर मैंने क्या-क्या काम किया है, क्या-क्या फर्टिलाइज़र डाला है, चलिए आपको मैं आगे डिटेल में इस वीडियो में समझाती हूँ। ये देखिए आप, ये जो प्लांट आपको पीछे वीडियो में दिखाया मैंने, ये वही प्लांट है, लेकिन एक महीने पहले की स्थिति है। तो इसमें मैंने क्या-क्या काम किया था और क्या-क्या फर्टिलाइज़र डाले, इसको मैं आज डिटेल में इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। ये दो पॉट हैं मेरे पास, पुराने पॉट। फ्रेंड्स, अगर आपके पास Portulaca के पुराने पॉट हैं तो उसी से आप उसमें कुछ काम करके अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। Portulaca का प्लांट एक ऐसा प्लांट है कि अगर आप इसको एक बार लगा देंगे तो ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और ये ठंडियों में डॉर्मेंसी पीरियड में चला जाता है। ठंडियों में इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, लेकिन जैसे ही गर्मियाँ आती हैं तो इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। आपके Portulaca में भी अगर आपने देखा होगा कि इस समय गर्मियों में उसमें नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो ये मेरे पुराने प्लांट थे जिसमें मैंने सबसे पहले क्लीनिंग की। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं तो गर्मियों में अपने Portulaca के प्लांट की मिट्टी बदल सकते हैं। उसकी हल्की सी रूट प्रूनिंग करके आप नई मिट्टी में प्लांट को लगा देंगे तो आपके प्लांट को एक नई लाइफ मिलती है। इससे जो आने वाला प्लांट होता है वो काफ़ी हेल्दी होता है। यहाँ मैं दो फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ दोनों पॉट में मैं दो अलग-अलग फर्टिलाइज़र का यूज़ करूँगी। पहले पॉट के लिए मैंने लिया है डीएपी के कुछ दाने और सीवीड के कुछ दाने। इन दोनों को ही मैं पहले पॉट में इस्तेमाल कर रही हूँ। इनको मैंने मार्केट से लिया है। फ्रेंड्स, डीएपी यानी डाई अमोनियम फॉस्फेट, इसको डालने से और सीवीड को डालने से हमारे प्लांट को एक ओवरऑल न्यूट्रिशन मिलेगा और इसकी रूट की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। यहाँ मैंने मिट्टी नहीं बदली है, आप इस चीज़ को ज़रूर देखें। बिना मिट्टी बदले ही क्लीनिंग करने के बाद मैंने इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल किया है। दूसरे पॉट में भी मैं ऐसा ही कर रही हूँ। इसकी सिर्फ जो घास है वो मैंने निकाल दी है और इसमें मैं Homemade fertilizer का इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ पे मैं किसी भी केमिकल या फिर मार्केट के फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैंने लिया है तीन चम्मच के आसपास चाय की पत्ती, सूखी हुई चाय की पत्ती, इस्तेमाल की हुई चाय की पत्ती जो कि चाय की छन्नी में बच जाती है, हम इसको धूप में धोकर सुखा लेंगे और फिर इसका इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा एक और फर्टिलाइज़र है, वो है बनाना पील लिक्विड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल मैं इसमें कर रही हूँ। स्टार्टिंग में ही आप देख सकते हैं बनाना पील लिक्विड फर्टिलाइज़र एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनिक और Homemade fertilizer है। इसको आप बहुत ही आसानी से घर पे बना सकते हैं। यहाँ मैंने एक पॉट में Homemade fertilizer का यूज़ किया है और एक में मैंने मार्केट का यूज़ किया है। फ्रेंड्स, यहाँ जो मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि हम दोनों ही चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने प्लांट में अच्छी ग्रोथ ले सकते हैं। अगर आपके पास मार्केट का कोई फर्टिलाइज़र नहीं है तो आप Homemade fertilizer का इस्तेमाल करके भी अच्छी ग्रोथ अपने प्लांट पर ले सकते हैं, अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। ये देखिए आप पंद्रह दिन के बाद की स्थिति ये दिखाई दे रही है आपको। दोनों ही पॉट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो गई है। यहाँ एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जिसमें मैंने Homemade fertilizer का इस्तेमाल किया था, अगर आप Homemade fertilizer का इस्तेमाल करते हैं तो आपको हफ्ते में उस फर्टिलाइज़र को रिपीट करना है। मैंने अपने दूसरे पॉट में चाय की पत्ती और बनाना पील को रिपीट किया है। अभी क्योंकि पंद्रह दिन हो चुके हैं तो हमें अपने प्लांट को एक और फर्टिलाइज़र देने का टाइम आ गया है, जिससे कि इसकी ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ निकल कर आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग हो। तो यहाँ पर जो चीज़ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वो है सरसों की खली। सरसों की खली हमारे portulaca के प्लांट के लिए एक बहुत बढ़िया फर्टिलाइज़र है। अगर आपके पास portulaca का प्लांट है और घर में आपके पास सरसों की खली है और उसमें कोई फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो इसमें आप सरसों की खली का इस्तेमाल ज़रूर करें। इससे आप देखेंगे कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ बनेंगी और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। फ्रेंड्स, जो सरसों की खली है वो नाइट्रोजन, पोटाशियम, फास्फोरस का एक बहुत अच्छा सोर्स है। साथ में इसमें काफ़ी सारे ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि हमारे प्लांट को मिल जाते हैं और इसको डालने से हमारे प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ अच्छी होती रहती है। इसका इस्तेमाल आपको पंद्रह दिन में एक बार अपने portulaca के प्लांट में करना है। इसको भिगोकर आप इसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर डालें। एक प्लांट के लिए दो से तीन टुकड़े काफ़ी हैं आपके portulaca के प्लांट के लिए। अगर आपके पास सरसों की खली पाउडर फॉर्म में है तो तीन चम्मच के आसपास आप सरसों की खली के पाउडर को पानी में भिगोकर रख दीजिए और उसको आप छान करके अपने portulaca के प्लांट में पंद्रह दिन में एक बार इस्तेमाल करें। तो किसी भी फॉर्म में आप सरसों की खली का इस्तेमाल अपने portulaca के प्लांट में कर सकते हैं। अगर आपके पास घर में सरसों की खली नहीं है तो आप सिर्फ Homemade fertilizer डालकर भी आपके portulaca की फ्लावरिंग बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आप लगातार हर हफ्ते इसमें बनाना पील लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर डालते रहिए और साथ में दस दिन में एक बार आप तीन से पाँच चम्मच सूखी हुई चाय की पत्ती भी आपके portulaca के प्लांट में ज़रूर डालें। सूखी हुई चाय की पत्ती से आपके portulaca को नाइट्रोजन की अच्छी क्वांटिटी मिलती रहेगी, जिससे कि इसकी ग्रोथ अच्छी होती रहेगी, ज़्यादा से ज़्यादा कलियां बनेंगी और अच्छी फ्लावरिंग होगी।
ये एक महीने के बाद का रिज़ल्ट आपको इस वीडियो में दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, और आप देख सकते हैं कि दोनों ही पॉट में कितनी बढ़िया ग्रोथ हुई है, दोनों की फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो रही है और लगातार इसमें नई कलियां बन रही हैं और एक महीने हो चुके हैं इसको। तो आपके पास घर में जो भी फर्टिलाइज़र हो आप उसका इस्तेमाल आपके Portulaca के प्लांट में करें। अगर आपके पास मार्केट का कोई फर्टिलाइज़र नहीं है तो आप घर में बनाना पील का फर्टिलाइज़र बनाकर लगातार आपके Portulaca के प्लांट में करें। और चाय की पत्ती का इस्तेमाल करना भी आप बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि चाय की पत्ती से आपके प्लांट को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ मिलेगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.